भी आप अच्छा पैकिंग करके आ जाओ कार्टून को, ये लोग लेके जाने नहीं दे रहे। वहाँ से आप काउंटर से आपको भिजा देंगे, बोलेंगे जाओ इसको रैप और कार्टून में सही से लेके आओ। तो इनके जो टर्म्स एंड कंडीशन है उनको फॉलो करो। आप।
यकीन मानो बिल्कुल इग्नोर नहीं करना, बहुत इंपॉर्टेंट खबर है। पासपोर्ट से रिलेटेड एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है, travel से रिलेटेड भी एक बहुत बड़ी अपडेट है। दोनों अपडेट के ऊपर आपसे बात करने वाला हूँ। दो तीन मिनट का वीडियो है, लास्ट तक जरूर देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ, बताता हूँ अपडेट के बारे में। तो आपने शॉर्ट वीडियो देखा, बेसिकली GULF के किसी भी कंट्री से अगर आप इंडिया में आ रहे हो, छुट्टी में आ रहे हो या travel करके आ रहे हो, तो आपको एयरपोर्ट पर यह रूल फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ इस तरह का घटना घटा है और बहुत सारे एयरलाइंस ऑलरेडी पहले भी अपडेट जारी करके बताया है कि जो कपड़े वाला बैग होता है या फिर कार्टून होता है वो रैप करके ज़रूर लेकर जाए एयरपोर्ट में। लेकिन अब क्या हो रहा है कि रैपिंग मशीन लगाया गया है सारे एयरपोर्ट में। आप दुबई से travel कर रहे हो या आप सऊदी से travel कर रहे हो, ओमान, कतर, कहीं से भी travel कर रहे हो, तो हर जगह पे रैपिंग मशीन लगाया गया है। तब एयरपोर्ट वाले लोग क्या कर रहे हैं, बोल रहे हैं आप रैप करके भी जा रहे हो घर से, तो वो लोग बोल रहे हैं कि ये रैपिंग सही नहीं है, आप यहाँ पे मशीन से रैपिंग कराओ तभी आपको लगेज जाने देंगे। तो मेरा जो सजेशन है और मेरा मानना है कि आप वहाँ से जो रैपिंग करा रहे हो तो वहाँ से रैपिंग कराने का कोई मतलब नहीं बनता है, क्योंकि एयरपोर्ट वाले फिर से आपको रैपिंग करना ही पड़े, मतलब वो लोग बोलेगा ही कि रैपिंग कराओ, उसके लिए कुछ पैसे लेंगे। तो आप एयरपोर्ट में आने के बाद ही रैपिंग कराओ तो बेहतर होगा, क्योंकि आप अपने मर्जी से रैपिंग करोगे अच्छा नहीं रहेगा, वो लोग अप्रूवल नहीं देंगे। दूसरा जो अपडेट है, पहले तो आपको स्क्रीनशॉट पर लगा के दिखा रहा हूँ, क्योंकि गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ी अपडेट जारी किया है, एक बहुत बड़ा ऐलान किया है और इसमें बताया है कि अगर आप भारत सरकार को अपना जो पासपोर्ट है वो रिटर्न नहीं करोगे तो दस हज़ार से लेके पचास हज़ार तक आपको जुर्माना लगेगा। वीडियो पूरा देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिले, नहीं तो आप बोलोगे कि भाई ये क्या बता रहे हो, क्योंकि न्यूज़ ही कुछ ऐसा है। मैंने जैसे ही न्यूज़ पढ़ा तब पता चला कि एक्चुअली रियलिटी क्या है, क्योंकि इस तरह का न्यूज़ अभी बहुत ज़्यादा चल रहा है। तो इसमें बताया गया है पिछले मतलब दस से पंद्रह साल के अंदर बहुत सारे इंडियन ऐसे हैं जो यहाँ से भारत का नागरिकता छोड़ रहे हैं, यानी वहाँ अदर कंट्री में जाकर रह गए हैं। और भारत सरकार ने लॉ बनाया है कि कोई भी एक जो भारतीय है वो दोनों कंट्री का नागरिकता नहीं ले सकता, या तो आप इंडिया के रहो या अदर कंट्री जा रहे हो तो वहाँ का नागरिकता रखो। लेकिन बहुत सारे ऐसे देश भी हैं जहाँ पे दोनों कंट्री का नागरिकता रखते हैं। लेकिन अपडेट जारी करके बताया है कि अगर ऐसे बहुत सारे मामले अभी आए हैं जो तीन गवर्नमेंट का रूल ने अपडेट करके बताया रूल में कि अगर आप यहाँ का नागरिकता छोड़ दियो, यानी भारत का नागरिकता छोड़ दियो, तो तीन साल का आपको मोहलत दिया जाएगा। तीन साल के अंदर अगर अपना पुराना पासपोर्ट, नया पासपोर्ट, जो भी पासपोर्ट है जो भारत सरकार आपको दिया है, वो अगर भारत सरकार के पास आप रिटर्न नहीं करते हो तो दस हज़ार से लेके पचास हज़ार तक आपको जुर्माना देना पड़ सकता है। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वहाँ जाकर बस गए हैं, अपना पासपोर्ट ही रिटर्न नहीं किए हैं, तो उनके लिए एक बैड अपडेट है और उनको लाजिम भारत सरकार के पास अपना पासपोर्ट सौंपना पड़ेगा। तो ये कुछ अपडेट था, ये कुछ जानकारी था, मैं सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ। कुछ कन्फ्यूजन है, कुछ सवाल है, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछे। मिलता हूँ नए अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ।